MIUI 12.5.1 का एक ID ROM यानि Indonesian ROM का latest port हमारे MI8W devices के लिए आ चुका है और इसे फिलाल में अपने POCO के M2 Pro device के अंदर यूज कर रहा हूँ और ये एक official stable update का port है लेकिन इसके अंदर काफ़े कुछ बदलाव किया गया है जिसके वेसे आपको काफ़े interesting नए features देखने को मिल जाते हैं तो वीडियो को पूरा last टक watch करते रही है और इस से related में आपको यहाँ पे सारी जनकारी देने वाला हूँ कि कैसे आपको यह working देखने को मिलता है और कैसे इसे install करना है आपके phone के अंदर तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं बस आपसे एक ही request रहेगा प्लीच चैनल को subscribe करना न भूलें यहाँ पे आपको by default देखने को मिल जाता है super live wallpaper enable तो इसके वाज़े से maybe आपके phone के अंदर हलका full का slow feel हो सकता है तो इसे fix करने के लिए सबसे पहले आपको अपने phone का wallpaper change कर लेना है आपको इसा भी wallpaper pick कर सकते हो जिसके वज़े से आपको यहाँ पे एक अच्छा सा smooth experience home screen पे देखने को मिल सके तो यहाँ पे मेरे पास कई सारे wallpaper available है आपको जो भी चाहिए वह आप यूज करो आपकी मर्जी होने वाली है ठीक है और जो wallpaper मैं यहाँ पे यूज करता हूँ उसका link आपको टेलिग्राम पे मैं provide कर देता हूँ तो वहाँ से आप इसे download कर पाओगे उसके बाद यहाँ पे आपको अगर आते हो about पे तो देखनी को मिल जाता है इसका जो MIUI वर्जन है 12.5.1 साथ से साथ इसका अपडेटर भी देखनी को मिलता है क्योंकि यह global room का port है और what's new पे टैप करने के बाद जो global का change log आता है न वो भी आपको यहाँ पे देखनी को मिलता है जिसके अंदर notes में काफी कुछ बदलाव किया गया था और साथ साथ यहाँ पर recent वगड़ा काफी ज़्यादा improve किया गया है जिसको जिसके आपको MIUI काफी ज़्यादा faster वगड़ा देखनी को मिले तो वो साथी चीज़े यहाँ पर change log में mention किया गया है और specs पर आते हैं तो 8 month का latest security patch आपको देखनी को मिल जाएगा जो कि काफी अच्छी बात है और official Android 11 यहाँ पर आपको दिखाई देता है इस port के अंदर और POCO M2 Pro के लिए हाल फिलाल में Android 11 का update आया था जिसके मैंने पूरा dedicated वीडियो दिया था यहाँ पर जो आपका system updater है यह अच्छे से काम करता है क्यों global room का port है तो यहाँ पर कई सारे update आपको नजर आते हैं starting पर जिससे आपको update कर लेना है क्योंकि मैं यहाँ पर already कर रखा हूँ जैसे कि आप यहाँ पर screen support पर देख पारे हो कई सारे system के apps के update यहाँ पर मुझे देखने को मिले थे और जो यह आपको gallery देखने को मिलता है यह भी MIUI का official gallery है जिसमें आपको extra advanced features देखने को नहीं मिलते है लेकिन normal जितने भी features है न cloud icon वगेरा वो सारे चीज़ आपको यहाँ update कर दिया गया है जो कि काफी अच्छे तरीके से काम करता है और वहीं पर हम YouTube पर आते हैं कोई third party music player अगर हम use करते हैं तो यहाँ पर आपको पता है कि music control का एक नया features आया था जिसके उपर मैंने एक video दिया था कैसे हम इसे activate कर सकते है manual है तो इसे by default यहाँ पर activate किया गया है जिसका आप use कर सकते हो music वगरा को control करने के लिए और इस पर tap करने को बाद कुछ इस तरह किसा आपको preview देखने को मिल जाएगा तो यह भी चीज मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा कि by default यहाँ पर enable करके हमें देखने को मिलता है अगर यहाँ पर tap करें तो edit पर आने के वही पर setting के और in करते हैं तो आपको यहाँ पर always on का support मिल जाता है तो अगर हम अपने phone को lock कर दें तो यहाँ पर आपको always on देखने को मिलता है sound में भी वही आपको देखने को मिलेगा अगर आप इसे पोको के M2 pro device के अंडर डालते हो तो यहाँ पर आपको पोको का launcher नहीं MIUI का launcher मिलता है जो कि काफी जड़ा advantage आपको मिल दाता है MIUI के कस्टमाइशन देखने को मिल दाएंगे और बाकी settings वगेरा यहाँ पर arrange कर सकते हो आप recent को vertical वगेरा horizontal वगेरा लेकिन वहीं पर animation की बात करेना तो काफिया तक यहाँ पर animation को receiver रखा गया है ताकि आपका phone यूज करते समय एक अच्छा सा experience प्रवाइड कर सके जैसे कि आप देख पा गए यहाँ अगर मैं इसे unlock करता हूं तो कुछ खास यहाँ पर animation नजल नह सकते हो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है digital value क्योंकि global वाले और इंडियन वाले में digital value ही नजल आता है बाकी में हमें focus mode वगरा देखने को मिलता है special features में video toolbox, floating और age control कैसी काम का है नहीं तो इसे आप ignore करो और आई बात game turbo और video toolbox में क्या नजर आता है तो आजएते हैं gallery की और और यहाँ पर आप देखते तो यह रहा हमारा video toolbox जो की same है जिसमें कुछ खास बतलाव नजर नहीं आता और अगर हम बात करें game turbo की तो game turbo आपको किस तरीकी से दिखाई देता है तो उसके उपर भी एक नजर डाल लेते हैं यह हमारा game turbo और यहाँ पर आपको जो देखने को मिलता है timer का features लेकिन voice changer का features यहाँ अभी तक आया नहीं है क्योंकि officially activate नहीं हुआ है और यह official base room है जिसको यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देता तो फ़ाट time लगने वाला है तो यह चीज़े आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा रही बात performance कैसा निकल के आता है तो उसके उपर भी एक नजर डाल लेते हैं और यहाँ पर इसका boot animation latest dollar provide किया है तो यह भी आपको एक advantage देखने को म लगा है और L1 का support आपको मिल जाएगा जो कि अच्छी बात है और दुबारा मैंने इसे game draw के अंदर add किया उसके बार यहाँ पर performance down हो गया 85 का तो normally काफी अच्छा काम कर रहा है जबकि add करने के बार उतना अच्छा देखने को नहीं मिला और यह है हमारा BGMI का gameplay जो कि मुझ आएगा जब आपके phone के अंदर super live wallpaper रहेगा तो लेकिन जैसे आप उसे remove कर देते हो यहाँ पर बिल्कुली smooth हो जाता है और काफी अच्छे तरीके से काम करता है और आपको पता है कि जो इंडिया का room में उससे काफी better और far smooth निकल के आता है हमारा Indonesia का room जो कि अभी फिलाल मैं यहाँ पर डाल के use कर रहा हूं रही बात कि यहाँ पर इसे install कैसे करना है और किस टैप का boot animation देखने को मिलता है तो यहाँ पर मैं आपको पहले boot animation दिखाता हूं और यहाँ पर आप देखे होगे कि जो boot menu है यह भी अभी old है अपडेट नहीं हुआ क्योंकि अभी जितने भी stable update आया ना उन सभी में change नहीं किया गया जिसके विससे आपको यहाँ पर भी change दिखाई नहीं देता तो एक बार restart करते हैं तो यहाँ पर आप देखे जो boot animation है जो icon है यह भाई जो latest भी फिला लाया था me 11 devices के अंदर official मिला था beta के अंदर वो यहाँ पर add कर दिया गया है जैस है कि official आपको पता है कि आजकल है जो Google के dialer आ रहे हैं जिसके विज़से यहाँ पर Google का dialer messaging और यहाँ पर आपको देखनी को मिल जाता है contact वगरा तो यहाँ चाहो तो replace कर सकते हैं रूट करने के बाद अदर्वाज officially आपको यह dialer देखनी को मिलेगा जिसके विज़से आपक किसे install कैसे करना है और आप देख से तो यहाँ पर background काफी जला transparent देखनी को मिलता है तो यह जाज मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा बलर effect काफी अच्छे तरीके से यहाँ पर नजर आता है यहाँ पर recovery के open हो जाने के बाद आपका जो भी backup वाला important data है उसे आप backup कर ले है एड पर टैप करके यह जो glow room है 12.5.1 लेकिन यहाँ पर आपको 3 दिखाई दे रहा है तो यह I think name mistake है तो इसे ignore करना उसके बाद आपको यहाँ पर swipe कर देना है complete flash हो जाने के बाद आपको back जाना है और एक और patch flash करना है जो कि USB fix है क्योंकि आपका यहाँ पर जो USB file transfer है न व swipe पर जाना है format पर जाना है yes type करके format कर देना है यहाँ पर confusion है क्योंकि कभी enhanced edition आया है 12.5.3 और यह Indonesia Rome 12.5.1 और दोनों को download करने के बाद थोड़ा different हो जाता है नाम का क्योंकि आपको मैंने about में दिखाई दिया है 12.5.1 और यहाँ पर मैं रोम flash कर रहा हूं तो लिखा बात है 12.5.3 तो confuse मत होना ठीक है उसके बाद यहाँ पर reboot कर देंगे थोड़ा सा टाइम लगे है फोन के on होने का उसके अगर आपके पास 64 megapixel अला डिवाइस है तो उसके लिए अलग से आपको patch डालना पड़ेगा ताकि आपको 64 megapixel काम कर सके अधवार नॉर्मल कैमरा आपका अच् ठीक है तो बबाए